हाउर फीक्स यूट्यूब केंट लोट हॉमपेज प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो यहापर कभी कभी क्या हो जाते हैं हम जब ओपेन करते हैं अपने यूट्यूब को ठीक है तो किसी ने किसी वज़े से हमारा जो हॉमपेज होते है वो लोट नहीं हो पाते हैं और प्रॉब्लम आ जाते हैं तो अगर दोस्तो आपको भी इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम कोई भी इशू आ जाते हैं ठीक है और आपका जो YouTube का Homepage है वो लोट नहीं हो पाते तो आज की इस वीडियो को पुरा जरूर देखें मैं आपको शो करके बताऊंगा आपको क्या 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 करना होगा किस तरीके से problem को solve करना है ठीक है आपका problem definitely solve हो जाएगा क्योंकि दोस्ते इस तरगा जो problem है वो पहले तो इंटरनेट के वज़े से ही आते हैं ठीक है दूसरा bug problem के वज़े से आते हैं तो यह दोनों को fix कर देने से दोस्तों आपका problem definitely और 100% यहाँ पर solve हो जाएगा तो simply video को follow करे वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को click जरू कर ले यहीं आप online से पेशा कमाना चाते हैं तो video description पर आपको link मेल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा अगर आपको इस तरह का कुई भी problem आ जाते ठीक है loading का तो आप जाएए अपने mobile के setting पर पहले तो हम internet को fix करेंगे तो dual sim and mobile network पर जाके अपना sim को open कीजिए और उसके बाद जाएए network mode पे network select कीजिए between 3G और 4G की बीच में क्यूंकि दोस्तों यहाँ पर 3G कई जगे पर अच्छे से काम करते ठीक है तो आपको 3G 4G के बीच में ही switch करना है network को उसके बाद देखे network की तरके से यहाँ पर काम करते और सारे सार अपने network setting को एक बार reset कर दीजिए उसके लिए आपको जाना है system management पर और backup and reset पर जाके reset network setting को open करें और यहाँ पर अपना sim select करते हुए reset setting को tap कीजिए और जाइए mobile password बर दीजिए और last में आपको यह इस पर क्लिक करना है reset setting पर ठीक है तो setting को reset वगरा कर लेने के बार आप यहाँ पर बेकिजिए अगर आपको यह setting नहीं मिल रहा है reset network setting तो type कीजिए उपर search setting पर reset करके आपको यह option मिल जाएगा तो बस दोस्तों आपको यह यह कई बार दोस्तों simply solution से जो है problem solve हो जाते और दोस्तों यह आप चेक कीजिए कि आपका internet connection on है या नहीं है ठीक है उसके बाद दोस्तों जाके check कीजिए अगर problem solve हो जाते तो ठीक है नहीं होते तो आप जाके दोस्तों एप को update करें तो bugs वगरा का जो problem होते है वह एब update के बार fix हो जाते हैं ठीक है तो जाके एप को update करें update वगरा करने के बाद दोस्तों देखिए अगर problem solve हो जाता है तो अच्छी बात है अगर problem solve नहीं हो पाते तो आपको next पर क्या करना होगा तो next पर दोस्तों आप जाए setting पर और उसके बाद YouTube को एक बार पूरा phrase restart कर दीजिए ठीक करें यहाँ पर नीचे आपको जाना है application and permission पर और app manager को अपेंड करना है यहाँ पर आपको एप मेनेजर मेनेजर या फिर install करके option मिल जाएगा इसमें जाए और नीचे आपको scroll down करके आ जाना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है अपने YouTube एप के अंदर पे उसके बाद जा सबको allow करके आप device को restart जरू कर दीजिगा restart वगरे करने के बात दोस्तों आप जो है YouTube को open करके देखिए और उसकी बात पूरा आपका problem solve हो जाएगा और आपका home page load भी हो जाएगा आपको कोई डिक्कत भी नहीं होगा ठीक है तो बस इस तरीके से आपको problem solve कर देना है तो Twitter कर भी thanks for watching